Hello good evening everyone, कैसे हैं आप सभी? I am Rahul Singh, your trainer. I hope आप बहुत अच्छे होंगे। फिर से गाइज एक बार वेलकम करता हूं ICL CLASSES में। और आज की क्लास का जो मेन टॉपिक है हमारा वो आप देख ही रहे हैं, यानी कि आज की क्लास में आज हम डिस्कस करेंगे डायरेक्ट और indirect expense के बारे में। और आई होप मैं कोशिश करूंगा कि एक नए कंसेप्ट से आपको direct expense और indirect expense दोनों की डेफिनेशन और क्या-क्या direct expense होते हैं, कब डायरेक्ट बोला जाता है, कब इनडायरेक्ट बोला जाता है, ये सारी की सारी बात आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सो गाइज बहुत बहुत इंपॉर्टेंट video होने वाली है आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके इंटरव्यू पर्पस से। अगर आप बात करेंगे ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के तो वो पर्पस भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। सो गाइज आज की इस क्लास में स्टार्टिंग से लेके एंड तक इस video को देखिएगा और आपके जो कंसेप्ट हैं वो पूरे के पूरे कंप्लीट हो जाएंगे अगर कोई आपको डाउट होगा तो। चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं direct and indirect expense. देखिए गाइज यहाँ पे मैं बात करूँ तो direct expense क्या होते हैं। direct expense वो एक्सपेंस होते हैं जब कोई कंपनी या कोई फैक्ट्री या एनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स किसी चीज़ का प्रोडक्शन करती है तो उसके लिए जो रॉ मटेरियल क्या करती है, परचेज करती है, राइट। फॉर एग्जांपल भाई मान लीजिए मैं मार्कर बनाता हूँ और किसी का मुझे ऑर्डर मिलता है कि भाई मुझे 50 लाख मार्कर क्या करने हैं, बनाने हैं। अब उन 50 लाख मार्कर को बनाने के लिए मुझे रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ेगी। इट मीन्स direct expense का मतलब अगर हम दूसरे लैंग्वेज में समझें तो फैक्ट्री तक जितने भी हमारे खर्चे होते हैं या गुड्स को बनाने में जितने भी हमारे खर्चे होते हैं वह सारे के सारे हमारे direct expense कहलाते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने वही चीज़ लिखी है, बिकॉज रॉ मटेरियल के बिना फिनिश गुड्स नहीं बन सकती। इस दौरान कंपनी को बहुत सारे खर्च करने पड़ते हैं, जैसे कंपनी ने रॉ मटेरियल परचेज किया, right, carriage charge, wages charge आदि खर्चे किए जाते हैं। यानी कि अगर हम इस कंसेप्ट को फिर से समझें तो direct expense वह एक्सपेंस होते हैं, प्रत्यक्ष खर्चे वह खर्चे होते हैं जो जो कि हमारे डायरेक्टली गुड्स पे इफेक्ट करते हैं, यानी कि जो गुड्स को बनाने में इफेक्ट करते हैं, राइट। तो इनके हम एक बार एग्जाम्पल अगर समझेंगे तो आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा। चलिए हम एग्जाम्पल समझते हैं। देखिए सबसे पहले परचेज रॉ मटेरियल, यानी कि मैं उस मार्कर को बनाने के लिए क्या करूंगा, रॉ मटेरियल परचेज करूंगा। ये डायरेक्टली हमारी कॉस्ट को क्या करेगा, इफेक्ट करेगा। Insurance on goods in transit, ये भी हमारा एक direct expense है, यानी कि मैंने माल मंगाया है, अगर गुड्स मंगाया है तो उस गुड्स का मैंने क्या कर लिया है, इंश्योरेंस करा लिया है, तो वो इंश्योरेंस भी मेरा क्या होगा, एक direct expense होगा। लेकिन ध्यान रखिएगा इंश्योरेंस जो है वो माल के बनने से पहले है, तो इसको हम insurance on goods in transit इसलिए हम इसको यूज़ करेंगे वर्ड को। नाउ इसके बाद देखिए टैक्सेस, यानी कि अगर हम बात करें तो जब हम गुड्स मंगाते हैं तो उस पर जो है वो ड्यूटी लगती है, तो वो टैक्स भी हमारा क्या है, उसकी कॉस्ट को इफेक्ट करता है, राइट। इसलिए ये हमारा DIRECT EXPENSE। आगे बात करते हैं फ्रेट, यानी कि हमारा जो भाड़ा है ये भी क्या है, एक DIRECT EXPENSE है भाई। हमने सामान को ढुलाने के लिए, वहाँ तक ले जाने के लिए फैक्ट्री तक हमने क्या दिया है, फ्रेट दिया है। इसके बाद बात करें यहाँ पे ऑक्ट्रॉय, तो जब हम आ, अपना जो सामान है, जो गुड्स है, उसको लेके जाते हैं तो हमें ऑक्ट्रॉय देना पड़ता है, ये भी हमारा एक DIRECT EXPENSE है। इसके बाद फैक्ट्री रेंट, यानी कि फैक्ट्री अगर हमारी क्या है, किराए पर है, यानी कि फैक्ट्री अगर हमारी किराए पर है तो हमें क्या देना पड़ेगा, फैक्ट्री रेंट देना पड़ेगा, जो कि हमारे कॉस्ट को डायरेक्टली इफेक्ट करेगा। इसके बाद गैस, पावर, कैरिज इनवर्ड, यानी कि किराया हमने दिया, राइट, सामान को एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक ले जाने में, वो दूसरा प्लेस क्या है हमारा फैक्ट्री। इसके बाद यहाँ पे फ्यूल, वेजेस, यानी कि जो फैक्ट्री में काम कर रहे हैं वो हमारे सारे के सारे जो वर्कर्स हैं उनको क्या दिया जाएगा, वेजेस दिया जाएगा। और लास्ट में हम बात करेंगे यहाँ पे कोयला, यानी कि ये सारे के सारे जितने भी मैंने यहाँ पे पॉइंट्स आपके लिए लिखे हैं ये सारे के सारे DIRECT EXPENSES हैं गाइस। अगर आप किसी को भी देखेंगे तो उसके बिना काम नहीं चलेगा, और ये हमारे डायरेक्टली कॉस्ट को बनाने में क्या करते हैं, इफेक्ट करते हैं, यानी कि उस गुड्स को बनाने में इनके बिना वो गुड्स मैन्युफैक्चरिंग नहीं होगी, यानी कि फैक्ट्री तक ये सारे के सारे जो है खर्चे लगेंगे और इन सारे खर्चों को हम DIRECT EXPENSE के नाम से जानेंगे। आगे चलते हैं गाइस, अब हम बात करेंगे यहाँ पे INDIRECT EXPENSE के बारे में। तो INDIRECT EXPENSE वो एक्सपेंस होते हैं जिनका रिलेशन गुड्स परचेज या मैन्युफैक्चरिंग करने से नहीं होता, यानी कि आफ्टर, आफ्टर फैक्ट्री जितने भी हमारे खर्चे होंगे वो सारे के सारे हमारे INDIRECT EXPENSE कहलाएंगे। इट मीन्स अब गुड्स बन चुका है, तैयार हो चुका है, तो फैक्ट्री से अब उसको निकाला जाएगा और उसको तीन पार्ट में हमने एक्सपेंस को डिवाइड किया है, राइट। तो यहाँ पे यह एक्सपेंसेस रिलेटेड हैं, देखिए गाइस किससे, एडमिनिस्ट्रेटिव से, सेल्स से, फाइनेंस एक्सपेंस से, जिसका मतलब होता है, राइट। एक्चुअल में ये जो खर्चे हैं वो प्रोडक्शन के बाद ही होते हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। और बात करें इन अनदर वर्ड, ठीक है, बात करते हैं तो in another other words DIRECT EXPENSE के अलावा सभी खर्चों को INDIRECT EXPENSE के रूप में जाना जाता है। तो मैंने आपको बताया गाइज, DIRECT EXPENSE वो एक्सपेंस होते हैं जो कि फैक्ट्री तक लगते हैं, गुड्स को बनाने में लगते हैं। बाकी मान लीजिए फैक्ट्री में अब हमारा गुड्स तैयार हो गया, अब उसके बाद वह फाइनली जब बिक जाएगा तो उस तक जितने भी खर्चे हम करेंगे वो सारे के सारे आपके INDIRECT EXPENSE ही कहलाएंगे। तो एक एक करके इनको एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं गाइस।
राइट। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे पार्ट वन में बात करूँगा भाई ऑफिस से रिलेटेड खर्चे। तो देखिए गाइज, ऑफिस से रिलेटेड यानी ऑफिस एक्सपेंसेस, ऑफिस लाइट यानी कि ऑफिस में क्या होगी, लाइट होगी। देखिए ऑफिस लाइट की बात करें, पैकिंग एक्सपेंस की बात करें तो उनका मैन्युफैक्चरिंग से तो कोई मतलब है नहीं, आफ्टर मैन्युफैक्चरिंग ये एक्सपेंस किए जा रहे हैं, इसलिए इन्हें हम indirect expense बोलेंगे। तीसरी हम बात करें यहाँ पे पोस्टेज एंड टेलीग्राम, यानी कंपनी से डेली दो तीन पोस्ट की जाती हैं तो उन पे कॉस्ट आती है दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये। तो डेली अगर मंथली और ईयरली देखें तो इनका काफ़ी कॉस्ट बैठ जाता है, राइट। तो ये भी हमारा क्या है, एक indirect expenses है जो कि इनडायरेक्टली वे में गुड्स के प्रोडक्ट की कॉस्ट को इंक्रीज कर रहा है। इसके बाद रेंट, यानी कि बिल्डिंग अगर रेंट पर है तो रेंट देना पड़ेगा। Renewal and repair charges, right, अगर कोई सिस्टम ख़राब हो गया है, हमें कोई चीज़ रिन्यूअल करानी है, एंटीवायरस वगैरह है कंपनी की सिक्योरिटी के लिए, ठीक है, सर्विसेज, तो उनको क्या कराना पड़ेगा, हमें रिपेयर एंड रिन्यूअल कराना पड़ेगा। तो वो भी हमारे एक क्या है, indirect expense का पार्ट बन गए। Salary stable expenses, telephone expenses, कोई भी कंपनी ऐसी नहीं है जो कि टेलीफोन यूज़ ना करती हो, तो उससे रिलेटेड एक्सपेंसेस जो है वो भी इनडायरेक्टली हमारे क्या है, कॉस्ट को इम्प्रूव कर रहे हैं प्रोडक्ट की। इसके बाद ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस, बहुत सारी कंपनी में ऐसे एम्प्लॉय होते हैं जो one place to another place travel करते हैं उस कंपनी के लिए, तो सारा का सारा खर्चा किसका उठाना पड़ता है, ऑफिस को, उनके ट्रैवल का, तो वो भी एक indirect expense का पार्ट बन जाता है, राइट गाइस। आगे हम बात करें यहाँ पर तो डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन यानी कि हमारा फिक्स एसेट्स पे लगता है और हमारे फिक्स एसेट्स की वैल्यू को क्या कर देता है, कम कर देता है। तो ये भी हमारे लिए एक बहुत बड़ा एक बिजनेस के लिए पार्ट बन जाता है किसका, एक्सपेंस का। रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे कंपनी क्या करती है, पैसा खर्च करती है, हालांकि उसका मैन्युफैक्चरिंग से कोई मतलब है नहीं, लेकिन फिर भी हम बात करें तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट क्या है, हमारा एक indirect expense हो जाता है, क्योंकि इस पे हमें एक बहुत बड़ा पार्ट खर्च करना पड़ता है। एडवर्टीज़मेंट, अगर हम बात करें एडवर्टीज़मेंट की तो ये किसी भी कंपनी में जो कि मैन्युफैक्चरिंग कंपनी अपना सामान बेचने के लिए जितने भी, अ, कंपनी टाई अप करती है एडवर्टीज़मेंट का, उस पर एक बहुत बड़ा बिगेस्ट पार्ट जो है वो खर्च करती है। यानी कि एडवर्टीज़मेंट के ज़रिए ही दस रुपये की चीज़ है वो हमें अस्सी रुपये की मिल जाती है। उस पर बहुत बड़ा पार्ट बड़े-बड़े हीरोज़ वगैरह से, बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ वगैरह से जो है उसका क्या कराया जाता है, एडवर्टीज़मेंट कराया जाता है। तो ये एक बहुत बिगेस्ट बड़ा पार्ट हो जाता है हमारा किसका, खर्चे का। ऑडिट फीस, बात करें यहाँ पे audit fees, just like professionals, मान लीजिए हमने, अ, सीए को बुलाया है भाई अपनी कंपनी का ऑडिट कराने के लिए, तो वो फ्री में तो काम करेगा नहीं, हमें क्या करना पड़ेगा, उसका पे करना पड़ेगा। तो वो ऑडिट फीस जो है वो अपने प्रोफेशनल वे के लिए जो है वो ऑडिट फीस हमसे ले जाएगा। वो ऑडिट फीस भी हमारा क्या है, वो एक्सपेंस होगा हमारा, ठीक है। इसके बाद डिस्ट्रीब्यूटिव एक्सपेंसेस हो गए, एंटरटेनमेंट एक्सपेंस हो गए, राइट। अपने एम्प्लॉय को भेज दिया भाई मूवी वगैरह देखने के लिए, घूमने वगैरह के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए कंपनी पैसा दे रही है, वो भी एक इनडायरेक्टली वे में खर्चा हो गया। जनरल एक्सपेंसेस हो गए, नॉर्मली होने ही होने होते हैं। हॉस्पिटल चार्जेस हो गए, right, insurance, interest on capitals हो गए, ये भी हमारे क्या हैं, एक्सपेंसेस हैं। लीगल चार्जेस हो गए। <clears throat> सॉरी लीगल चार्जेस हो गए। लीगल चार्जेस भी हमें देने ही देने हैं भाई, कंपनी का टैक्स जाना ही जाना है, राइट। लॉ फीस की बात करें और लाइसेंस फीस, अगर हमें लाइसेंस रिन्यू कराना है, ठीक है, या लाइसेंस लेना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फ़ी पे करनी पड़ेगी, वो भी हमारा एक indirect expense को जो है बढ़ाएगा, यानी कि ये भी हमारा एक indirect expense कहलाएगा। इसके बाद बात करें यहाँ पर तो गाइस देखिए, अगर हमारी बिल्डिंग क्या है रेंट पर है तो हमें रेंट देना पड़ेगा उस बिल्डिंग का। हमारे एम्प्लॉय हैं उनको क्या पे करना पड़ेगा, सैलरी, यानी कि वो हमें सर्विस दे रहे हैं तो उसके बदले हमें रेमुनरेशन पे करना पड़ेगा, इट मीन सैलरी पे करनी पड़ेगी, क्योंकि हमारे बीच और एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच का रिलेशन है, इसलिए सैलरी वर्ड यूज़ करेंगे। लीगल चार्जेस की बात करें तो लीगल चार्जेस हैं जो हमें देने ही देने हैं, राइट। इंश्योरेंस ऑफ बिल्डिंग, हमने बिल्डिंग का इंश्योरेंस कराया है, आग वगैरह लग जाती है तो हमें सेफ्टी मिल जाएगी, उसका बैकअप पैसा मिल जाएगा, इसलिए हमने उसका क्या करा लिया, इंश्योरेंस करा लिया। तो इंश्योरेंस भी हमारा क्या है, एक indirect expense है। डेप्रिसिएशन की बात करें, मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ। स्टेशनरी एक्सपेंस की भी मैं बात करूँ तो स्टेशनरी ऑफिस में पेन, पेंसिल, रबड़, कटर वगैरह के लिए, पेपर के लिए छोटे मोटे खर्चे होते हैं, वो भी हमारा एक कॉस्ट को बहुत इंक्रीज करता है, तो ये भी हमारे एक indirect expense हो गया। प्रिंटिंग चार्जेस की बात करें तो गाइस प्रिंटिंग के लिए हमें काफ़ी पैसा देना पड़ता है, वो भी हमारा क्या है, एक indirect expense है। बात करें यहाँ पे कैरेज ऑन सेल, यानी कि गुड्स को बेचने के लिए किराया दिया गया है, राइट, तो सेल करते टाइम हमने उसको किराया दिया है, तो वो भी हमारा एक indirect expense का पार्ट बन गया। Loss on sale of assets, right, packing charges, ये मैंने ऑलरेडी ऊपर भी बता दिया, ठीक है। पैकिंग करने के लिए, यानी कि आप देखते हैं कि ख़राब प्रोडक्ट भी किस तरह से बैक बिक जाता है, तो वो पैकिंग की वजह से ही होता है। और आजकल नई नई पैकिंग लोग बाग क्या करते हैं, तरह तरह से अपने ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए तरह तरह की पैकिंग करते हैं, उस पर अलग अलग तरीके से एक्सपेंस करते हैं, जिससे हमारे प्रोडक्ट का जो कॉस्ट है वो हाई हो जाता है। कमीशन, कमीशन पे करना है, डिस्काउंट किसी को हमने अलाउड कर दिया, राइट, रेंट, तो यानी कि दो तीन बार देखिए मैंने यहाँ पे रेंट की बात कर दी है, तो बिल्डिंग का रेंट और आपका फर्नीचर का रेंट, आपका ये सारे रेंट हो सकते हैं, ये सब के सब हमारे क्या है, indirect expense कहलाएंगे। सो गाइज हमने आज बात करी direct expenses की और हमने आज बात करी indirect expenses की। आई होप आपको डायरेक्ट और indirect expense दोनों में अंतर समझ में आ गया। बिफोर फैक्ट्री हमारे कहलाएंगे सारे के सारे direct expense और आफ्टर, आफ्टर फैक्ट्री वो कहलाएंगे हमारे सारे के सारे indirect expense. So guys thank you, thank you for watching my video, have a nice day, take care. और आज की video में हम इतना ही करेंगे। और गाइज़ अगर आपको मेरी video पसंद आती है तो गाइज़ और नई नई वीडियोस आप चाहते हैं कि आप आपके पास पहुंचे वो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। Thank you, thank you for watching. मिलते हैं गाइज़ एक नेक्स्ट video में। और गाइज़ एक चीज़ और, अगर आपको एजुकेशन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन लेनी है तो गाइज़ आप मेरी वेबसाइट ICL classes dot com पे जाके और वहाँ पे आप बहुत अच्छे तरीके से अपनी लर्निंग कर सकते हैं। वहाँ पे मैं नए नए तरह के ब्लॉग डाल रहा हूँ और आशा करता हूँ कि आप ज़रूर देखेंगे। W W W dot I C L classes dot com, वहाँ पर आपको इनकम टैक्स से रिलेटेड, टैक्स से रिलेटेड, टी डी एस से रिलेटेड और आपको what is the meaning of accounts, E T C, इन सबसे रिलेटेड आपको वहाँ पे ब्लॉग मिल जाएंगे पढ़ने के लिए, जो कि आप अपने एग्ज़ाम प्रिपरेशन के दौरान आप उनको यूज़ करेंगे। So guys, thank you so much, have a nice day, take care, be happy always, bye bye guys.